नमस्कार दोस्तों, gsrecipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम जो प्राचीन भारत और जो मध्यकालीन भारत की जो सीरीज चल रही है क्वेश्चन की, उसका part 4 बनाने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो बोल रहा है, पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन गजनी राजवंश का संस्थापक था? इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर है अल्पतगीन। अल्पतगीन जो था वो गजनी राजवंश का संस्थापक था। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट नोट कर लीजिए। जो गजनी राजवंश है, इसका एक दूसरा नाम भी है, इसी, इसे यामिनी वंश भी कहा जाता है। इसे यामिनी वंश भी कहा जाता है। और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और हैं। जो गजनी राजवंश का जो संस्थापक था अल्पतगीन, उसने क्या किया था, उसने नौ सौ तिरसठ ईस्वी में, नौ सौ तिरसठ ईस्वी में एक जगह है, एक जगह है जाबुलिस्तान। जगह का क्या नाम है? जाबुलिस्तान। जाबुलिस्तान एक जगह है, वहाँ उसकी, जाबुलिस्तान की जो राजधानी है उसका नाम गजनी है। वहाँ का एक शासक था जिसका नाम था, जिसका नाम था अमीर, अमीर अबू बक्र लाविक, बक्र लाविक। इसने क्या किया था, ये जो अल्पतगीन था, अल्पतगीन ने ये जो इस नाम का जो शासक था, इससे इसकी जो जगह थी, जो राज्य था, उससे छीन लिया। उसी समय, उसी समय जो गजनी का, जो गजनी वंश है, इस, इस राज्य की राजधानी जो है वो गजनी बन गई। ठीक है, अल्पतगीन के बाद क्या हुआ, अल्पतगीन जो था, अल्पतगीन के बाद इसका एक दामाद था, इसका एक दामाद था जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था सुबुतगीन। जिसका क्या नाम था, जिसका नाम था सुबुतगीन। और फिर उसके बाद एक शासक आया जिसका नाम है महमूद गजनवी, महमूद गजनवी। और महमूद गजनवी जो था वो शासक कब बना था, वो बना था नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी में शासक बना था। वो किसका पुत्र था, वो सुबुतगीन का पुत्र था। ओके, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और जान लेते हैं। जो सुबुतगीन है, जो सुबुतगीन है, यह प्रथम तुर-, तुर्की शासक था जिसने भारत पर आक्रमण किया था। और इसने किसको पराजित किया था, इसने हिंदू, हिंदू के एक राजा थे जिनका नाम था जयपाल। इसने किसको पराजित किया था, जयपाल को पराजित किया था। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट नोट कर लीजिए, जो सुबुतगीन के दरबारी कवि में एक कवि थे जिनका नाम था बैहाकी। जिनका क्या नाम था, जिनका नाम था बैहाकी। बैहाकी ने एक रचना की थी, एक रचना, एक मतलब किताब लिखी थी जिसका नाम था तारीख, तारीख ए सुबुतगीन, तारीख ए सुबुतगीन, ये इनका, ये इसकी रचना का नाम था। और जो ये बैहाकी जो था, इसको, इसको एक उपाधि दी गई थी, इसको कहा जाता था पूर्व का पेप्सी, पूर्व का पूर्व का पेप्सी नहीं, सॉरी, पूर्व का पेप्स, इसकी, इसको एक उपाधि दी गई थी। और ये जो मैंने अभी बताया था जो बैहाकी था वो महमूद गजनबी के दरबार में भी था और वो सुबुक्तगीन के भी दरबार में था। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी। महमूद गजनवी का जो दरबारी इतिहासकार था उसका नाम था उतबी। महमूद गजनवी के सिर्फ एक दरबारी कवि नहीं थे, और भी बहुत से दरबारी कवि थे, उसके नाम आप नोट कर सकते हो। पहला जो इंपॉर्टेंट दरबारी कवि था उसका नाम उतबी मैंने बता दिया। दूसरा है अलबरूनी। अलबरूनी जो था वो भी एक दरबारी कवि था। उसके बाद दूसरा है फिरदौसी। जो फिरदौसी था वो भी आ, वो भी एक इंपॉर्टेंट दरबारी था। उसके बाद फिरदौसी के बाद एक फारूकी भी था, तीसरे नंबर पे आप नोट कर सकते हो। फारूकी भी एक मतलब कवि था, ठीक है, एक विद्वान था। फारूकी के बाद फिरदौसी हो गया, फारूकी हो गया, और बैहाकी के बारे में मैंने बता ही दिया, बैहाकी को भी आप नोट कर सकते हो, बैहाकी भी इसके दरबार में था। उसके बाद उनसारी भी एक दरबार में था इसके। तो कितने हो गए? एक हो गया अलबरूनी, फिर हो गया फिरदौसी, फिर हो गया आ, फिर हो गया फिरदौसी के बाद आ, ये फारूकी, फारूकी के बाद बैहाकी, बैहाकी के बाद उनसारी। ऐसे विद्वान और कवि जो थे वो किसके दरबार में थे? महमूद गजनवी के दरबार में थे। कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिएगा। जो उतबी था, ये जो उतबी है, ये महमूद महमूद गजनवी का जो दरबारी था वो ये एक इतिहासकार था। और इसने क्या किया था, जो महमूद ने भारत पर जो आक्रमण किए थे उनका जो वर्णन किया है ना, वो उतबी ने ही वर्णन किया है अपनी रचनाओं में। ओके, और उतबी की एक प्रमुख रचना है जिसका नाम है तारीख़ यामिनी, जिसका का क्या नाम है? तारीख़ यामिनी। तारीख़ यामिनी जो है इसको अरबी भाषा में लिखा था इसने, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिएगा, जो अल बरूनी नाम मैंने बताया था, दूसरा इंपॉर्टेंट जो नाम था अल बरूनी। अल बरूनी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए। जो अरबरूनी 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 था, अल बरूनी था, उसका नाम था नौ सौ तिहत्तर। इसका जो जन्म हुआ था वो नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। और कहाँ पे इसका जन्म हुआ था? इसका जन्म खीवा नामक स्थान पे हुआ था। कहाँ पर हुआ था? खीवा नामक स्थान पे हुआ था। फिर क्या हुआ? फिर 1017 ईस्वी में क्या हुआ? 1017 ईस्वी में जो ये महमूद गजनबी है इसने खीवा पर आक्रमण कर दिया और आक्रमण करने के बाद वहाँ के शासक को पराजित कर दिया। और उस समय ओ, मतलब वहाँ के शासक को पराजित करने के बाद उनको बंदी बना लिया और उनको बंदी बनाने के साथ साथ एक तरीके से अल बरूनी को भी युद्धबंदी बना लिया, ठीक है। अब जब से अल बरूनी को युद्धबंदी बना लिया और वो एक विद्वान आदमी था, कवि भी था, तो इसने उनको अपने दरबार में रख लिया। अल बरूनी का अगर उपनाम पूछा जाए तो अल बरूनी जो हैं उनका एक उपनाम है जिनका नाम है अबू रेहान मोहम्मद। अबू रेहान मोहम्मद अल बरूनी का एक उपनाम भी था, ठीक है, आप इसको भी याद कर सकते हो। इसके बाद और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद कर सकते हो, ये जो अल बरूनी ही था, ये पहला ऐसा आ, मतलब मुसलमान था जिसने पुराणों का अध्ययन किया था, ठीक है। इससे पहले जितने भी मुसलमान थे उन्होंने कोई भी पुराणों का अध्ययन नहीं कर किया था। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था, तो वो अल बरूनी था, ठीक है। और इसने जब पुराणों के बारे में खूब पढ़ा तो इसने एक किताब लिखी। इसने क्या लिखी? इसने एक किताब लिखी जिसका नाम था किताबुल हिंद। जिसका क्या नाम था? जिसका नाम था किताबुल हिंद, ठीक है, किताबुल हिंद। इसको एक और नाम से जाना जाता है, इसको तहकीक ए हिंद के नाम से भी जाना जाता है, तहकीक, तहकीक ए हिंद के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और इसमें इसने क्या किया, इसने भारत के भूगोल के बारे में, भारत के विज्ञान के बारे में, भारत के गणित के बारे में, भारत के इतिहास के बारे में, भारत के खगोल शास्त्र के बारे में और भारत के फिलॉसफी या दर्शन के बारे में इसने इसको उल्लेख किया है। और ग्यारहवीं शताब्दी में ये जो इसकी बुक थी ना, जिसका नाम था किताबुल हिंद या तहकीक ए हिंद, इसको एक तरीके से भारत का दर्पण कहा जाता था इस किताब को, ठीक है। और ये जो किताबुल हिंद जो ये बुक थी, इसका जो हिंदी अनुवाद किया था, उनका नाम था रजनीकांत, रजनीकांत शर्मा जी जो हैं, इन्होंने इसका हिंदी अनुवाद किया था, ठीक है। और इसका जो अंग्रेजी अनुवाद है, एक मतलब रचनाकार हैं जिनका नाम है एडवर्ड, एडवर्ड सचाऊ, इन्होंने इसका अंग्रेजी अनुवाद किया था। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और देख सकते हैं। महमूद गजनवी के समय एक आ, मतलब विद्वान था या एक कवि था फिरदौसी, जिसने क्या किया था, जिसने एक रचना की थी जिसका नाम था शाहनामा। जिनका क्या नाम था? जिनका नाम था शाहनामा, एक रचना की थी। और फिरदौसी जो था, फिरदौसी को पूर्व का होमर कहा जाता था, फिरदौसी को पूर्व का होमर कहा जाता था या फारस का होमर भी इसको कहा जाता था, ठीक है। और, और क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है, और इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है, तो ये जो फारूकी था ना, तो ये फिरदौसी नहीं, फारूकी जो था, फारूकी ने जो महमूद गजनबी है इनके बारे में एक निगार खाने में इसने उल्लेख किया। किसने? फारूकी ने। और वो जो निगार खाना है वो कहाँ पर है? वो लाहौर में है। और उसमें क्या किया गया है, उसमें महमूद का रूप चित्र का वर्णन किया गया है, उसके व्यक्ति चरित्र का भी वर्णन उसमें किया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन है, देखिए अब, अब मैंने पिछले क्वेश्चन में इतने फैक्ट बता दिए ना, आपको कई क्वेश्चनों में फैक्ट की जरूरत अब नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अल बरूनी किसके समकालीन था? आपको पता है अल बरूनी कौन था? अल बरूनी वो था जब महमूद गजनवी ने 1017 में आक्रमण किया था, ठीक है, खेवा के ऊपर, उस समय ये युद्धबंदी के रूप में आया था। तो ये किसके समकालीन था? ये मोहम्मद गजनवी के शासन, शासनकालीन मतलब समकालीन था। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? मैंने बताया था ये अलबरूनी था, अलबरूनी ही तो आया था 1017 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, अ, कथन और कारण वाला है। कथन बोल रहा है महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किया था, कथन बिल्कुल सही है। और दूसरा कथन बोल रहा है वह भारत में स्थायी मुस्लिम शासन की स्थापना करना चाहता था, तो ये कथन जो है वो गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका वो आंसर हो जाएगा answer number, answer number C. पहला जो कथन है वो सही है और जो कारण है वो गलत है। अच्छा, कारण गलत कैसे है? कारण इसलिए गलत है, महमूद गजनवी ने 17 बार आक्रमण तो किया लेकिन वो भारत में स्थायी मुस्लिम शासन की स्थापना नहीं करना चाहता था। तो वो करना क्या चाहता था? वो भारत की संपत्ति को लूटना चाहता था, इसका मुख्य उद्देश्य वो था। और महमूद गजनवी ने कब से लेके कब तक भारत पर आक्रमण किया था? तो आपको याद रखना है महमूद गजनवी ने 1000 से लेके 1027 ईस्वी तक भारत के ऊपर हमला किया था 17 बार। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है सुल्तान महमूद के भारत विजय का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो मैंने बताया उसका उद्देश्य, अ, मतलब धर्म प्रचार नहीं था, साम-, साम्राज्य विस्तार नहीं था, उसका मुख्य उद्देश्य कलेक्शन ऑफ वेल्थ मतलब धन संग्रह का उसका उद्देश्य था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, आप देख लीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है निम्नलिखित में से किस अनुक्रम में महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किया था? देखो इसका जो सही आंसर है ना, इसका सही आंसर है आंसर नंबर डी। अब इसके बारे में मैं कहानी सुना रहा हूँ, आप सुनते जाइएगा, क्योंकि जो, अ, मेडाइवल history है वो कहानियों में ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती है। ठीक है, अब महमूद गजनवी के बारे में पूरा डिटेल सुन लीजिए। महमूद गजनवी जो है, महमूद गजनवी का जो जन्म हुआ था, महमूद गजनवी का जन्म हुआ था 1 नवंबर 1971 को। कब हुआ था? 1 नवंबर 1971 को इसको जन्म, इसका जन्म हुआ था। और नौ सौ अट्ठानबे ईस्वी को 27 वर्ष की अवस्था में, अ, ये क्या किया, ये शासक बना, ये राजा बना। ठीक है, और महमूद गजनवी ने जो भारत पर आक्रमण किया, मैंने बताया है 1000 ईस्वी के आरंभ में, मतलब 999 जैसे ही ये राजा बना उसके बाद इसने भारत पर आक्रमण तो किया लेकिन भारत के अंदर नहीं आया। भारत के बिल्कुल बिल्कुल सीमा के किनारे जो किले थे उन्हीं को वो जीत के खुश हो जाता था। लेकिन सबसे पहला जो इसने आक्रमण किया था भारत के ऊपर वो किया था 1001 ईस्वी में, और वो किसके विरुद्ध किया था, ये इसको नोट कर लेते हैं। जो पहला आक्रमण किया था वो 1001 ईस्वी में किया था, और उस, किसके ऊपर किया था, हिंदू शासी के एक राजा थे पंजाब में जिनका नाम था राजा जयपाल। उनका क्या नाम था? राजा जयपाल। राजा जयपाल के विरुद्ध इसने आक्रमण किया। ठीक है, और क्या किया, और पंजाब, देखो पंजाब जो पाकिस्तान का आधा पंजाब और इंडिया का पंज, आधा पंजाब, वो पंजाब पहले पूरा एक था। तो वहाँ पे जो पेशावर जगह थी वहाँ पर इसने राजा जयपाल को बहुत बुरी तरीके से हरा दिया। ठीक है, बहुत बुरी तरीके से हरा दिया। और इतना मतलब अपमानजनक पराजय के कारण क्या हुआ, ये जो राजा जयपाल था ना, इसने क्या कर लिया, इसने खुदकुशी कर ली, आत्महत्या कर ली, क्यों, क्योंकि जलती चिता में कूद गया ये। ओके, ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ, 1001 के बाद फिर आगे समय बीतता गया और आया 1004 ईस्वी।
1004 ईस्वी में क्या हुआ, जो महमूद गजनबी है ना, इसने किस पर आक्रमण किया, इसने मुल्तान पर आक्रमण कर दिया। किस पर आक्रमण किया, मुल्तान पर इसने आक्रमण कर दिया 1004 ईस्वी में। फिर उसके बाद जो विजय इसने प्राप्त की वो 1006 ईस्वी में इसने मुल्तान पर विजय प्राप्त की, मतलब दो साल तक युद्ध चला, ठीक है। फिर उसके बाद महमूद गजनबी ने वहाँ पर जो आनंदपाल थे, जो ज, ज, जो जयपाल ये राजा थे ना, जयपाल राजा के एक पुत्र थे जिनका नाम था आनंदपाल, ठीक है। आनंदपाल को 1009 ईस्वी में इसने क्या किया, इसने फिर से पराजित कर दिया आनंदपाल को, ठीक है। और आनंदपाल ही एक ऐसे राजा थे, क्योंकि देखो ये इन्होंने अपने पिताजी को देखा था कि भाई इन्हों इनको इनको बहुत बुरी तरीके से हरा दिया महमूद गजनबी ने, तो आनंदपाल पहले से सतर्क हो गए। जब आनंदपाल पहले से सतर्क हो गए तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने हिंदू राजाओं को एक महमूद गजनबी के खिलाफ ना एक संघ बनाया, ठीक है। और फरिश्ता एक लेखक हैं, फरिश्ता एक लेखक है जो बताते हैं कि उस समय जो संघ बनाया था ना आनंदपाल ने, उसमें कौन-कौन शामिल था, उसमें अजमेर के राजा भी शामिल थे, उसमें अजमेर के राजा, फिर उसके बाद दिल्ली के राजा, दिल्ली के बाद उज्जैन के राजा भी वहाँ पे उसमें शामिल थे, उज्जैन के बाद ग्वालियर के राजा भी उसमें शामिल थे, ठीक है। ग्वालियर के बाद कन्नौज के राजा भी उसमें शामिल थे, कन्नौज के बाद कालिंजर के राजा भी उसमें शामिल थे, ठीक है। ये 1009 ईस्वी में उसने उसको परास्त कर दिया। फिर उसके बाद टाइम बीतता गया, 1009 के बाद फिर उसके बाद समय आ गया 1014 का। 1014 में क्या हुआ, 1014 में महमूद ने थानेश्वर पर हमला किया, ठीक है। अब ये मैं बताते जा रहा हूँ, मुल्तान पर कब किया था, मुल्तान पर किया था 1004 में। फिर उसके बाद थानेश्वर पर इसने कब कर दिया, थानेश्वर पर इसने हमला कर दिया 1014 ईस्वी में। 1014 ईस्वी में इसने थानेश्वर के ऊपर हमला कर दिया। थानेश्वर के ऊपर हमला करने के बाद वहाँ पर एक मूर्ति थी, चक्र स्वामी जी की मूर्ति थी, उस मूर्ति को इसने तोड़ दिया। फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर 1015 से लेकर 1015 से लेकर 1021 ईस्वी के बीच महमूद ने दो बार कश्मीर जीतने का प्रयास किया, लेकिन वो प्रयास में सफल नहीं हुआ, ठीक है। वहाँ के जो राजा थे उन्होंने इसको मुंह तोड़ जवाब दिया। फिर क्या हुआ, फिर 1018 ईस्वी में ही उसने क्या किया, उसने गंगा की घाटी में प्रवेश किया और फिर वो पहुंचा मथुरा। और मथुरा जो कृष्ण, कृष्ण जन्म जी की, कृष्ण जी की जो जन्मस्थली है वहाँ पर उसने हमला किया। हमला करने के बाद उसको खूब लूटा, खूब लूटने के बाद उसने खूब मंदिरों को भी तोड़ा, ठीक है। फिर मथुरा के पश्चात क्या हुआ, 1018 ईस्वी में उसने कन्नौज के ऊपर भी आक्रमण कर दिया, ठीक है, और वहाँ से भी बहुत सी संपत्ति लूटा। कन्नौज पर जब इसने हमला किया था तो उस समय जो कन्नौज के जो, जो कन्नौज में जो वंश चल रहा था वो वंश चल रहा था गुर्जर प्रतिहार का। कौन सा वंश चल रहा था? गुर्जर प्रतिहार का वंश चल रहा था, ठीक है। उस समय वहाँ का राजा कौन था? गुर्जर। जब इसने कन्नौज के ऊपर आक्रमण किया था तो उस समय वहाँ का राजा जो था उसका नाम था राज्यपाल। उसका क्या नाम था? राज्यपाल उसका नाम था। फिर उसके बाद क्या हुआ, जब राज्य इसने मतलब गुर्जर प्रतिहार वंश जो कन्नौज के ऊपर जब महमूद गजनबी ने आक्रमण किया तो राज्यपाल क्या हुआ, राज्यपाल घबरा गया, वो डर गया। डर कर वो क्या हुआ, वो भाग गया, वो कन्नौज छोड़कर भाग गया। कन्नौज छोड़कर कहाँ भागा, कन्नौज छोड़कर भाग गया बारी दुर्ग एक है, वहाँ जाके छिप गया। इसकी जो कायरता थी ना, ये एक राजा थे बुंदेलखंड के, बुंदेलखंड के एक राजा थे चंदेल वंश के, ठीक है, जिनका नाम था विद्याधर। जिनका क्या नाम था, जिनका नाम था विद्याधर। ये सब चीज़ें वो सुन, सुन रहे थे और विद्याधर को ना बहुत गुस्सा आई जो ये भाग गया था। तो विद्याधर ने क्या किया, विद्याधर ने फिर से राज्यपाल के ऊपर क्या कर दिया, हमला कर दिया। बुंदेलखंड के जो ये राजा थे उन, उनके ऊपर राज्यपाल के ऊपर हमला कर दिया और उनको पराजित कर दिया और उनकी हत्या कर दी। जब हत्या कर दी, जब ये बात महमूद गजनबी को पता चली तो महमूद गजनबी भी गुस्सा हो गया। गुस्सा क्यों हो गया, क्योंकि उसने दुश्मन को मार दिया था, तो कहा कि मेरे सिवा और कौन मार सकता है उसको, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसने विद्याधर को दंड देने का मतलब फैसला किया। फिर उसने क्या किया, दो एक हज़ार अट्ठारह की ये बात चल रही थी, फिर एक हज़ार उन्नीस ईस्वी में क्या हुआ, एक हज़ार उन्नीस ईस्वी में वह फिर से पुनः भारत आया। और भारत आने के बाद वहाँ पे एक राजा थे, इसके पहुँचने से पहले एक राजा थे हिंदू के ही, और उनका नाम था राजा त्रिलोचन पाल। उनका क्या नाम था, उनका नाम था राजा त्रिलोचन पाल। राजा त्रिलोच, त्रिलोचन पाल, पाल को पहले इन्होंने पराजित किया। फिर उनको परास्त करने के बाद ना फिर वो विद्याधर के पास आए और विद्याधर को बुंदेलखंड की सीमा पर 1020 से 1021 ईस्वी में, ठीक है, जब विद्याधर के सेना के सामने ये खड़े हुए तो विद्याधर भी भाई घबरा गए। जब विद्याधर घबरा गए तो उन्होंने डर के उनसे संधि कर ली, ठीक है। संधि करने के बाद क्या हुआ, फिर उनको राजा ने मारा नहीं, राजा ने छोड़ दिया। फिर उसके बाद ये चला गया। फिर उसके बाद ये फिर से पुनः वापस आया। कब वापस आया, 1025 ईस्वी में। 1025 ईस्वी में जब ये आया ना, तो इसने गुजरात के सोमनाथ मंदिर के ऊपर हमला किया। कहाँ पर किया, गुजरात के सोमनाथ मंदिर के ऊपर हमला किया और उस मंदिर को पूरा ध्वस्त कर दिया, ठीक है। और आक्रमण के समय जो गुजरात के उस, जो गुजरात में जो वंश चल रहा था वो चालुक्य वंश चल रहा था। कौन सा वंश चल रहा था, चालुक्य वंश वहाँ पर चल रहा था, जिनको हम सोलंकी भी बोलते हैं। उस समय जो सोलंकी के या चालुक्य वंश के जो राजा थे उनका नाम था राजा भीमदेव। उनका क्या नाम था, उनका नाम था राजा भीमदेव, भी, राजा भीमदेव प्रथम, ठीक है। भीमदेव बिना युद्ध किए ही भाग गया पूरा मैदान छोड़ के, इसीलिए तो उसने लूट लूटपाट कर ली, ठीक है। फिर वहाँ से आज बहुत से संपत्ति को लूटा। फिर उसके बाद जब वो वापस जाने लगा अपने घर की ओर, तो क्या किया, रास्ते में उसे मिल गए सिंध के जाट, ठीक है। और सिंध के जाटों ने उसको बहुत तंग किया, बहुत परेशान किया। फिर उसने क्या किया, मतलब पहुँच तो गया किसी तरीके से, लेकिन परेशान बहुत हुआ। और जो इसका अंतिम जो हमला था भारत के ऊपर, इसने अंतिम हमला किया था भारत के ऊपर 1027 ईस्वी में। और वो किसके विरुद्ध था, जो जाट इनको परेशान कर रहे थे, इन्हीं के खिलाफ कर दिया, जाटों के विरुद्ध।
कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्टर एक दो लाइन और बचे हुए हैं, उनको आप सुन लीजिए। महमूद गजनबी मुस्लिम इतिहास में सुल्तान कहलाने वाला पहला योग्य शासक था, ये भी आप नोट कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट कथन ये है कि पंजाब के हिंदू शाही शासक जयपाल ने, जो जयपाल जो शुरुआत में था, जो जयपाल, जयपाल जो खुदकुशी कर लिया था, जयपाल ने सुबुक्तगीन के विरोध, जो सुबुक्तगीन था ना, उसके पिताजी, किसके पिताजी? महमूद गजनवी। देखो अब दोनों, दोनों पिक्चर में आ गए, एक तरफ सुबुक्तगीन के जो, जो, जो पुत्र है महमूद गजनबी, और उधर जो जयपाल हैं, वो जयपाल कौन थे? जो महमूद गजनबी से हार के जो आत्महत्या कर लिए थे, आत्मदाह जो कर लिए थे, वो राजा जयपाल हैं। तो राजा जयपाल जब पहले, जब महमूद गजनबी नहीं था ना, उससे पहले जो सुबुक्तगीन था उसके विरुद्ध अनेक भारतीय राजाओं को उन्होंने भी संघ बनाया था। किसने संघ बनाया था? जयपाल ने भी संघ बनाया था। जयपाल के बाद जो उनके पुत्र आया आनंदपाल, आनंदपाल ने भी संघ बनाया था। तो दोनों को आपको याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। इसका जो सही आंसर है ना, इस क्वेश्चन का, इस, इस क्वेश्चन, क्वेश्चन का सही आंसर है आंसर नंबर डी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, देखो अब काफ़ी क्वेश्चन आपके ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के साथ युद्ध में अपमानजनक पराजय के पश्चात आत्महत्या करने वाला पंजाब का हिंदू शासक कौन था? मैंने बताया था हिंदू शासक कौन था, जयपाल था, जिसने आत्मदाह कर लिया था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, महमूद गजनवी के आक्रमण के समय हिंदू शाही राज्य की राजधानी क्या थी? मैंने बताया था उस समय जो राजधानी थी उसका नाम था उद्भांड। उसका नाम क्या था? उसका नाम था उद्भांड। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सब बताया जा चुका है, जो एक्सप्लेन किया है ना वो वही सब बहुत बहुत है। फैक्ट जो महमूद गजनवी के बारे में है, जो पिछले क्वेश्चन में जो बताया था ना, वो बहुत है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन हिंदू शाही राजा महमूद गजनवी के विरुद्ध हिंद, हिंदू राजाओं के संघ के निर्माता थे? देखो मैंने फिर से बताया, दो लोग पिक्चर में आते हैं, एक, एक आते हैं महमूद गजनवी जी के पापा, उनका क्या नाम था? उनका नाम था सुबुक्तगीन। उनके विरुद्ध किसने वो संघ बनाया था? उनके विरुद्ध संघ बनाया था जयपाल ने। लेकिन महमूद गजनवी के खिलाफ संघ कौन बनाया था? महमूद गजनवी के खिलाफ जो संघ बनाया था वो जयपाल के पुत्र ने बनाया था। उनके पुत्र का क्या नाम था? उनके पुत्र का नाम था आनंदपाल। देखो ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछ सकता है। देखो संघ बनाने वाला ना आप रट लोगे कि संघ की, संघ बनाया था आनंदपाल ने, लेकिन आपको याद रखना है महमूद गजनवी के खिलाफ हिंदू राजाओं का जो संघ बनाया था वो आनंदपाल ने बनाया था, लेकिन सुबुक्तगीन के खिलाफ जो भारतीय राजाओं का जो संघ बनाया था, हिंदू राजाओं का जो संघ बनाया था, वो किसने बनाया था? वो जयपाल ने बनाया था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, कन्नौज पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? वहाँ का शासक कौन था जो भाग गया था? राज्यपाल था।
कौन था? राज्यपाल था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, अधोलिखित विदेशी आक्रमणकारियों में से किसने सोमनाथ मंदिर की लूट की थी? बहुत भयंकर लूटा था। किसने लूटा था? महमूद गजनवी ने लूटा था। सत्रह बार आक्रमण किया था। पंद्रहवें आक्रमण में इसने सोमनाथ मंदिर को लूटा था। और सोमनाथ मंदिर के ऊपर इसने हमला कब किया था? एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में किया था। याद रखिएगा आप। अगला प्रश्न है, सोमनाथ पर महमूद गजनवी गजनी के आक्रमण के समय चालुक्य सोलंकी वंश का गुजरात में शासक कौन था? उस समय जो भीम थे ना, वो गुजरात के शासक थे। ये भी मैदान छोड़ के भाग गए थे, मैदान छोड़ के ये भी भाग गए थे, तभी तो इसने सोमनाथ के ऊपर हमला किया था, सोमनाथ मंदिर के ऊपर। ठीक है, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न बोल रहा है, महमूद गजनवी का भारत पर अंतिम आक्रमण कब हुआ? ये भी मैंने बताया है, एक हज़ार सत्रह, एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी जो है इसका सही आंसर है। स्टार्ट कब से किया था? एक हज़ार से स्टार्ट किया था और एक हज़ार सत्ताईस तक ये भारत पर आक्रमण करता रहा। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न बोल रहा है, गजनबी आक्रमण के समय आधुनिक हरियाणा के क्षेत्र में किस वंश का राज्य था? तो उस समय आधुनिक हरियाणा में तोमर राजपूतों का, तोमर राजपूतों का अधिकार था। इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और जान लीजिए। जब गजनबी का भारत में उत्तर पश्चिम से आक्रमण हुआ, उस समय दिल्ली से लेकर हरियाणा तक तोमर राजपूत शासन करते थे। ठीक है, और महमूद गजनबी के बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और जान लीजिए कि महमूद गजनबी जो था ना, उसने अपने सैन्य संगठन में बहुत लोगों को शामिल कर रखा था, जिसमें से जो इंपॉर्टेंट लोग हैं उसने अरब के लोगों को भी शामिल कर रखा था। ठीक है, उसने भारतीयों को भी शामिल कर रखा था, फिर उसने ताजिक जातियों को भी शामिल कर रखा था। तीनों लोग उसमें सम्मिलित थे। और महमूद गजनबी ने और क्या किया था? महमूद गजनबी ने ना चांदी के सिक्कों पर एक और कलमा लिखवा दिया था, तो दूसरी ओर क्या लिखवा दिया था? दूसरी ओर लिखवा दिया था संस्कृत में। क्या लिखवाया था? अव्यक्त, अव्यक्त मकम मोहम्मद अवतार। इसको नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछा गया है। इसने क्या लिखवाया था? इसने लिखवाया था अव्यक्त, अव्यक्त मकम मोहम्मद अवतार, मोहम्मद अवतार। इसने ये उसके ऊपर प्रिंट करवा दिया था। ओके, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, निम्नलिखित मुस्लिम विजेताओं में किसने अपनी बहुजातीय सेना में हिंदुओं को शामिल किया था? मैंने बताया था ना, तीन लोगों को शामिल किया था, अरब को शामिल किया था, भारतीयों को शामिल किया था और ताजिक जातियों को शामिल किया था। किसने शामिल किया था? महमूद गजनबी ने शामिल किया था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, गजनवी शासक के सैन्य संगठन में किस जाति के लोग सम्मिलित नहीं थे? मैंने बताया अरब के लोग थे, भारतीय थे, ताजिक भी थे, ग्रीक के लोगों को इसने शामिल नहीं किया था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, हाँ देखिए जो अभी मैंने बताया था ना, किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के जो है वो निर्गत करवाए थे? उसका नाम क्या था? उसका नाम था महमूद गजनवी।
महमूद गजनवी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, हाँ, निम्नांकित शासकों में से किसने अपने सिक्कों के पृष्ठभाग पर ये संस्कृत में अनुवाद किया था, मतलब अनुवाद करके इसको छपवाया था, अव्यक्तम मेकम मोहम्मद अवतारह, ये किसने छपवाया था? महमूद गजनवी ने छपवाया था। अगला प्रश्न क्या है? अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है, अ, कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। देखिए, कथन बोल रहा है भारत पर तुक-, तुर्की आक्रमण सफल हुए, क्या ये कथन सही है? हाँ, ये कथन सही है। और ये आक्रमण सफल क्यों हुए? ये आक्रमण सफल इसलिए हुए क्योंकि उत्तर भारत में राजनीतिक एकता नहीं थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पहला वाला, ए, कथन और कारण दोनों सही हैं तथा कत-, कारण जो है वो कथन की सही व्याख्या करता है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट अगर आप जानना चाहते हैं तो जान सकते हैं, आप नोट कर सकते हैं। नोट करने के लिए आप लिखिए, अरबों के पश्चात तुर्कों ने भारत पर आक्रमण किया था। पहले किसने किया था? अरब ने किया था। फिर उसके बाद किसने किया? तुर्कों ने किया। भारत पर आक्रमण करने वाला जो पहला मुस्लिम था उसका नाम क्या था? क्वेश्चन पूछा जाता है। उसका नाम था मोहम्मद बिन कासिम। उसका नाम क्या था? मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम। ये कौन था? ये अरबी था, अरब का था और ये मुसलमान था, ठीक है। उसके बाद जो प्रथम तुर्की मुसलमान था, जो भारत पर जिसने आक्रमण किया था, वो कौन था? वो महमूद गजनवी के पप्पा जी। वो कौन थे? वो सुबुक्तगीन थे। कौन थे? सुबुक्तगीन थे, ठीक है। सुबुक्तगीन की मुत-, अ, मृत्यु के उपरांत कौन, अ, सा-, मतलब गद्दी पर बैठा? महमूद गज-, गजनवी जो है वो, अ, गद्दी पर बैठा। और उसने भारत पर कितने बार आक्रमण किए? उसने भारत पर 17 बार आक्रमण किए। और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए। भारत में जब तुर्कों ने आक्रमण किया था ना, तो वो एक विशेष प्रकार के धनुष को चलाते थे। उस धनुष का नाम क्या था? उस धनुष को नावक कहा जाता था। उस धनुष को क्या कहा जाता था? उस धनुष को नावक कहा जाता था। और भारत में सर्वप्रथम कागज का जो प्रयोग किया था वो किसने किया था? मुसलमानों ने ही पहले भारत में सर्वप्रथम कागज का प्रयोग किया था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, सल्तनत काल के अधिकांश अमीर एवं सुल्तान किस वर्ग के थे? तो मैंने बताया अधिकांश जो थे वो तुर्क वर्ग के थे। किसके थे? तुर्क वर्ग के थे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? लाहौर में गजनी वंश का अंतिम शासक कौन था? लाहौर में गजनी वंश का अंतिम शासक खुसरो मलिक था। कौन था? खुसरो मलिक। इसके बारे में भी इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए। देखो, जो अब यहाँ से मोहम्मद गोरी की एंट्री हो जाएगी, ठीक है। मोहम्मद गोरी की एंट्री क्यों होगी? क्योंकि जम्मू इस समय जब ये खुसरो मलिक जो अंतिम शासक था गजनी वंश का, उसके, उसके बाद क्या हुआ, उस समय जम्मू के जो राजा थे, जम्मू के जो शासक थे, हिंदू शासक थे, उनका नाम था चक्रदेव। उनका क्या नाम था? एक मिनट, उनका नाम था चक्रदेव।
चक्रदेव ने क्या किया? चक्रदेव ने मोहम्मद गोरी को प्रोत्साहित किया। किस चीज़ के लिए प्रोत्साहित किया? उसने बोला मोहम्मद गोरी से कि आप आइए और खुसरो शाह जो उस समय लाहौर का शासक था, कहाँ का शासक था? जो उस समय लाहौर का शासक था, इसने मोहम्मद गोरी को चंद्रदेव जी ने बोला कि भैया आप आओ और इसको हराओ और यहाँ पे अपना शासन करो। तो मोहम्मद गोरी भी फिर आ गया। जब किसी का इनविटेशन मिलेगा तो मोहम्मद गोरी क्यों नहीं पहुँचेगा? तो मोहम्मद गोरी पहुँचा। कब पहुँचा? ग्यारह सौ छियासी ईस्वी। ग्यारह सौ छियासी ईस्वी में लाहौर पर आक्रमण कर दिया मोहम्मद गोरी ने। और उसने क्या किया? उसने पूरे पंजाब पर हमला, मतलब पूरे पंजाब पर अधिकार कर लिया। और जो इस समय ये जो खुसरो मलिक थे, जो अंतिम शासक थे गजनी वंश के, इनको बंदी बना लिया और बाद में इनकी हत्या कर दी। ओके, अब एंट्री हो चुकी है इनकी, किसकी? ये मोहम्मद गोरी की। अगला प्रश्न, मोहम्मद गोरी खुसरो शाह के विरुद्ध निम्नलिखित में किसके साथ मिल गया? सबको पता है, जो जम्मू के जो शासक थे उनका नाम क्या था? जम्मू के शासक का चक्रदेव नाम था, तो आप इसको भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सुल्तान मोहम्मद गोरी का भारत में प्रथम आक्रमण कहाँ हुआ था? तो मैंने बताया अभी, प्रथम आक्रमण लाहौर में हुआ था। लाहौर के, लाहौर में जब इसने आक्रमण की, sorry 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 Mohammad Ghori का जो पहला आक्रमण है वो लाहौर में नहीं हुआ था भाई, गलत गलत गलत, वो आक्रमण हुआ था मुल्तान में। ठीक है, अब इनकी कहानी सुन लीजिए मोहम्मद गोरी की, सुल्तान मोहम्मद गोरी की आप कहानी सुन लीजिए। सुल्तान मोहम्मद गोरी जो था ये किस वंश से रिलेट करता था? ये संसबनी वंश से रिलेट करता था। किस वंश से रिलेट करता था? संसबनी वंश से रिलेट करता था। और यह भारत में मुस्लिम साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है। ठीक है, इसने किस तरीके से, जैसे मोहम्मद गजनबी था इसने बहुत भयंकर आक्रमण किए थे, उसी तरीके से मोहम्मद गोरी ने भी भारत पर बहुत भयंकर आक्रमण किए थे। लेकिन दोनों के उद्देश्यों में अंतर का था। मोहम्मद गजनबी जो था वो भारत में साम्राज्य नहीं स्थापित करना चाहता था, वो केवल संपत्ति लूटना चाहता था। लेकिन जो मोहम्मद गोरी था वो संपत्ति तो लूटना चाहता था, साथ में वो साम्राज्य का अपने विस्तार भी कर रहा था। ठीक है, और वो अपना साम्राज्य भी, स्थायी साम्राज्य यहाँ स्थापित करना चाहता था। ठीक है, मोहम्मद गोरी ने भारत पर अपना जो पहला आक्रमण किया था, ठीक है, ये तो छियासी में जो लाहौर पर आक्रमण किया वो तो अलग है, लेकिन मोहम्मद गोरी ने अपना जो भारत पर पहला आक्रमण किया था वो 1175 ईस्वी में किया था। और किसके ऊपर किया था? मुल्तान के ऊपर इसने हमला किया था, सबसे पहला आक्रमण। फिर उसके बाद क्या हुआ, 1175 के बाद आ गया 1178। 1178 में क्या किया, 1178 में भाई वो जीत गया वहाँ से। फिर उसके बाद क्या किया उसने, 1178 ईस्वी में गुजरात के ऊपर हमला कर दिया। और गुजरात के ऊपर जब इसने हमला किया ना, तो उस समय गुजरात के शासक थे जिनका नाम था भीम द्वितीय।
एक भीम जी वो थे जो भाग गए थे छोड़ के रणभूमि गुजरात में, ये दूसरे भीम थे, ये डर के नहीं भागे, ये डर के नहीं भागे, इन्होंने सामना किया। किसका? मोहम्मद गोरी का। मोहम्मद गोरी का साम, सामना किया। और इनकी जो मम्मी का नाम था, इनकी माता का नाम था नायिका देवी, ठीक है। और आबू पहाड़ के निकट इसने गोरी से बहुत भयंकर तरीके से लड़ाई की और मोहम्मद गोरी को हरा दिया। भारत में मोहम्मद गोरी की यह पहली पराजय थी, बहुत खतरनाक वाली। फिर उसके बाद क्या हुआ? फिर उसके बाद बीच में ऐसी कोई इंसिडेंट नहीं हुआ। फिर सीधे चलते हैं उन्नीस ग्यारह सौ इक्यानबे में। ग्यारह सौ इक्यानबे में क्या हुआ? सबको पता है ग्यारह सौ इक्यानबे में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ और ग्यारह सौ बानबे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ। तराइन का जो प्रथम युद्ध हुआ वो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ। तो इसमें क्या हुआ? इसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को बहुत भयंकर तरीके से हरा दिया। फिर क्या हुआ? ये मोहम्मद गोरी की दूसरी सबसे भयंकर पराजय थी। पहली भयंकर पराजय कब हुई थी? 1178 में। फिर उसके बाद 12-13 साल बाद ग्यारह सौ इक्यानबे ईस्वी में फिर पृथ्वीराज चौहान ने इनको हरा दिया। फिर उसके बाद फिर से ये इसका खून खौला हुआ था, फिर से अगले साल इसने आक्रमण कर दिया। और इस बार क्या हुआ? इस बार पृथ्वीराज चौहान जी जो थे वो हार गए और हारने के बाद पृथ्वीराज चौहान को इसने बंदी बना लिया और कुछ समय बाद पृथ्वीराज चौहान की इसने हत्या कर दी। ठीक है, हत्या करने के बाद भारत में जो तुर्क शक्ति की जो स्थापना है, जो मुस्लिम शक्ति की जो स्थापना है, वो मोहम्मद चौहान के हारने के साथ बिल्कुल काबिज हो चुकी थी एक तरीके से। फिर उसके बाद क्या हुआ? ग्यारह सौ बानबे ईस्वी में पृथ्वीराज चौहान जी चले गए। फिर उसके बाद उस समय कन्नौज की तरफ चलते हैं। फिर कन्नौज की तरफ ना एक शासक था जिस जो किस वंश का था, जो गहड़वाल वंश से था, गहड़वाल वंश से शासक था, जिनका नाम था जयचंद, जिनका नाम था जयचंद। और इनको एक उपाधि मिली हुई थी जिसकी वजह से इनको राजा जयचंद कहा जाता था। ठीक है, और ये राजा जयचंद्र कौन थे? ये राजा जयचंद वही राजा थे, इनकी पुत्री का नाम था ना संयोगिता। इनकी पुत्री का क्या नाम था? इनकी पुत्री का नाम था संयोगिता। और पृथ्वीराज चौहान जी ने क्या किया था? संयोगिता को ही भगा के ले गए थे और अपनी पत्नी बनाया था उनको। ठीक है, अपहरण कर लिया था इनको। और जो ये पृथ्वीराज चौहान जी जो थे ना, वो अजमेर के शासक थे। इन इनको ये लेके गए थे, इनका अपहरण कर लिया था। तो ये तो गुस्सा थे पृथ्वीराज चौहान जी से, लेकिन क्या हुआ, जब ग्यारह सौ बानबे में पृथ्वीराज चौहान चले गए तो ये भी भाई गुस्सा हो गए। जब ये भी गुस्सा हो गए तो ग्यारह सौ चौरानबे, ग्यारह सौ बानबे में वो गए। फिर ग्यारह सौ चौरानबे में ना मोहम्मद गोरी फिर आया और मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच युद्ध हुआ। उस युद्ध का क्या नाम है? उस युद्ध का नाम है चंदावर का युद्ध, चंदावर का युद्ध। तो आपसे कभी-कभी ना क्या होता है, कभी-कभी ये पूछ लेता है, कालानुक्रम पूछ लेता है। तराइन का प्रथम युद्ध दे देगा, तराइन का द्वितीय युद्ध दे देगा, चंदावर का युद्ध दे देगा, एक और कोई युद्ध दे देगा। तो चंदावर के युद्ध के बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं होता, तो आपको याद रखना है चंदावर का ये जो युद्ध हुआ था वो ग्यारह सौ चौरानबे ईस्वी में हुआ था। और किसके किसके बीच हुआ था? मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था और जयचंद के बीच में हुआ था। जयचंद कहाँ के शासक थे? जयचंद्र कन्नौज के शासक थे। और कन्नौज में, कन्नौज और इटावा के बीच में एक स्थान पड़ता है चंदावर, यहाँ पर ये युद्ध हुआ था, इसीलिए इस युद्ध का नाम चंदावर का युद्ध कहा जाता है। इसके बाद क्या हुआ, इसने इसने इस, इस युद्ध में क्या हुआ, इस युद्ध में मोहम्मद गोरी ने जयचंद को पराजित कर दिया और इसको युद्ध में ही मार दिया। राजपूतों की हार हो गई। राजपूतों की हार के बाद फिर इसने कुछ नहीं किया बीच में। फिर 1205 ईस्वी में क्या हुआ, फिर 1205 ईस्वी में ना मोहम्मद गोरी के विरुद्ध एक जनजाति थी जिसका नाम था खोखरो जनजाति। खोखरो ने इनके खिलाफ विद्रोह कर दिया। विद्रोह करने के बाद मोहम्मद गोरी ने इनको भी बड़ी क्रूरता से इनका जो है उनका खात्मा कर दिया। इनका खात्मा करने के बाद फिर भी ये ख़त्म नहीं हुए। ये 1205 की बात मैं कर रहा हूँ ना, ये 1205 में ये सब हुआ था। 1206 ईस्वी में क्या हुआ, मार्च 1206 ईस्वी में खोखरे, खोखर जो थे उन्होंने क्या किया, इन्होंने इनको मोहम्मद गोरी को पकड़ के उनकी हत्या कर दी। क्या कर दी, हत्या कर दी। तो इनकी कहानी यहाँ से ख़त्म हो जाती, 1206 ईस्वी से इनकी कहानी हो गई ख़त्म। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और जान जाइएगा कि चौहान वंश के सिक्कों की तरह जो मोहम्मद गोरी था ना, वो दिल्ली में भारतीय ढंग की मुद्राएं तैयार करवाया था इसने भी। फिर कन्नौज जीतने के बाद ना उसने क्या किया, उसने भारत का राजा सुल्तान कहलाने के लिए लक्ष्मी जी की आकृति का सिक्का जो है वो स्वर्ण के रूप में और रजत के रूप में इसने जारी किया। इंपॉर्टेंट फैक्ट सारे हो गए, इसका जो सही आंसर मुल्तान, इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित भारतीय नरेशों में से किसने सर्वप्रथम मोहम्मद गोरी को पराजित किया था? तो मैंने क्या बताया, कौन था वो आदमी जिसने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था? भीम द्वितीय। पहले भीम थे वो भाग गए थे, किसके लिए? महमूद गजनबी ने हम, हमला किया था तो वो भाग गए थे। ये भीम द्वितीय हैं, भीम द्वितीय ने डटकर सामना किया था। कब डटकर सामना किया था? इन्होंने 1178 में डटकर सामना किया था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है निम्नलिखित में से मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह सौ बानबे में उत्तर भारत को जीता? ग्यारह सौ बानबे मतलब तराइन का द्वितीय युद्ध। उस समय कौन था? ये शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी। कौन था? शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी, इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई। मैंने बताया था मोहम्मद गोरी ही था, तो पानीपत का प्रथम नहीं, पानीपत का द्वितीय युद्ध। पानीपत के द्वितीय युद्ध में भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हो गई। अगला प्रश्न है पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गोरी के आक्रमण के समय कन्नौज पर किस वंश का शासन था? उस समय कन्नौज का कौन था? जो पृथ्वीराज चौहान जी थे, उनकी जो पत्नी थी संयोगिता, संयोगिता के जो पिताजी थे जयचंद, वो वहाँ पर शासन करते थे कन्नौज के ऊपर। और वो किस वंश से रिलेट करते थे? वो गहड़वाल वंश से रिलेट करते थे। ओके, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन राजा मोहम्मद गोरी द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था? चंदावर का युद्ध में किसने पराजित किया था?
चंदावर के युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच में हुआ था। इतनी बात समझ में आ गई? चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है चंदावर का युद्ध किसके बीच हुआ था? मैंने बताया था चंदावर का युद्ध इंपॉर्टेंट है। तो चंदावर का युद्ध किसके बीच में हुआ था? चंदावर का युद्ध हुआ था जयचंद और गोरी के बीच में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध, युद्ध में पराजित किया? मैंने बताया था जयचंद को बैटल ऑफ चंदावर, ये मतलब चंदावर के युद्ध ग्यारह सौ चौरानबे में पराजित किया था। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है मोहम्मद गोरी की हत्या किसने की थी? मैंने बताया था बारह सौ छः छः ईस्वी में खोखरी जो जनजाति थी इसने मोहम्मद गोरी के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। विद्रोह करने के बाद मोहम्मद गोरी ने इनका बड़ी क्रूरता से दमन कर दिया था। उसके बाद बारह मार्च बारह सौ छः ईस्वी में एक स्थान है दमियक नामक स्थान, जहां पर खोखर विद्रोहियों ने मोहम्मद गोरी की हत्या कर दी। तो इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी खोखर। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न निम्नलिखित में से किसने ऐसे सिक्के जारी करने के आदेश दिए जिन पर हिंदू देवी की आकृति अंकित हो? इसका सही आंसर क्या है? लक्ष्मी जी की जिसमें आकृति अंकित थी वो है सी, मोहम्मद गोरी ने ऐसा किया था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर हिंदू देवी लक्ष्मी का अंकन मिलता है? मोहम्मद गोरी। कौन था? Mohammad Ghori. Answer number D. अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न बोल रहा है मोहम्मद गोरी ने भारत में निम्नलिखित में से किस युद्ध में स्वयं भाग नहीं लिया? तो किसने भाग लिया? इनके जो दास वगैरह थे उन्होंने भाग लिया। तो देखो तराइन के प्रथम युद्ध में गोरी था, कन्नौज के युद्ध में गोरी था, उसके बाद खोखरों के विद्रोह के समय भी गोरी था। तो जो मोहम्मद गोरी था वो किसमें नहीं था? वो जो अनहिलवाड़ा के चालुक्यों के जो विरुद्ध लड़ाई हुई थी उसके खिलाफ मोहम्मद गोरी नहीं था। ठीक है, चलिए इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान जाइए। ग्यारह सौ सत्तानबे अट्ठानबे में क्या हुआ था? ग्यारह सौ सत्तानबे अट्ठानबे में क्या हुआ था? उस समय मोहम्मद गोरी ना कोई युद्ध नहीं लड़ रहा था। तो उसने युद्ध लड़ने के लिए क्या किया? तो उसने उसका एक दास था जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी स्वामी भक्ति सिद्ध करने के लिए गुजरात के चालुक्य राजपूतों के खिलाफ जो उनकी राजधानी थी, उनकी राजधानी का क्या नाम था? अहिनवाड़, अ, अनहिलवाड़ उनकी राजधानी का नाम था, उसके ऊपर इसने आक्रमण कर दिया और उसकी राजधानी को बहुत भयंकर तरीके से लूटा। लूटने के बाद इस, अ, ब-, मतलब लूटने के बाद क्या हुआ, फिर मोहम्मद गोरी ने, अ, जो खुश हुआ तो मोहम्मद गोरी ने भारत में प्रथम इक्ता के रूप में, इक्ता याद कर लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रथम इक्ता के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक को नियुक्त कर दिया। ठीक है, मोहम्मद गोरी की हत्या हो गई मार्च 2000, अ, मार्च, अ, बारह सौ सो-, बारह सौ छः में, अ, मोहम्मद गोरी की हत्या हो गई। हत्या होने के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक क्या हुआ, वो लाहौर पहुंच गया और लाहौर में इसने अपना राज्याभिषेक करवा लिया और लाहौर को ही इसने अपनी राजधानी बना ली। ठीक, यहाँ से एंट्री किसकी हो गई, यहाँ से एंट्री हो गई कुतुबुद्दीन ऐबक की। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम इक्ता प्रदान किया था? मैंने बताया कौन था इसका दास, कुतुबुद्दीन ऐबक इसका दास था, उसको प्रथम इक्ता प्रदान किया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की थी? देखो बिहार वही, बिहार पे वही है जिसने नाल-, नालंदा यूनिवर्सिटी को पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया था। वो कौन था? वो दास था। किसका दास था? मोहम्मद गोरी का दास था। उसका नाम क्या था? उसका नाम था बख्तियार खिलजी। उसका नाम क्या था? बख्तियार खिलजी था। बख्तियार खिलजी ने बिहार पर का कब हमला किया था? बख्तियार खिलजी ने बिहार पर हमला किया था बारह सौ, बारह सौ दो से बारह सौ तीन ईस्वी तक वो उसने मतलब बिहार को वो लूटता रहा। और बंगाल के ऊपर इसने कब हमला किया था? बंगाल के ऊपर बारह सौ चार ईस्वी से लेके पाँच ईस्वी तक बंगाल को ये लूटता रहा है और उस पर इसने हमला करने के बाद उस पर विजय प्राप्त कर ली। ठीक है, बारह सौ दो ईस्वी में ही बिहार के नालंदा विश्वविद्यालय में, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक अगर पूछ लिया जाए तो उनका नाम क्या है? उनका नाम याद रखिएगा, नालंदा विश्वविद्यालय के जो संस्थापक हैं उनका नाम है कुमार गुप्त। उनका नाम क्या है? कुमार गुप्त। तो ये जो बख्तियार खिलजी है ना, बारह सौ दो ईस्वी में बिहार गया और नालंदा विश्वविद्यालय को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया और वहाँ पे जो भिक्षुक रहते थे, जो वहाँ के टीचर रहते थे, उनकी इसने हत्या कर दी। हत्या करने के बाद इसने जो वहाँ के एक बहुत इंपॉर्टेंट जो पुस्तकालय थे, जिसके बारे में आज भी बताया जाता है, वहाँ के पुस्तकालय को इसने जलाकर नष्ट कर दिया। ठीक है, और बंगाल उस समय, ये तो बिहार के बात हो रही है, उस समय बंगाल के जो शासक थे लक्ष्मण सेन, उनको भी इसने पराजित कर दिया। ठीक है, चलिए, कितना घटिया काम किया था इसने। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रथम मुस्लिम सैन्य कमांडर था जिसने सेन राजवंश का तख्ता पलट बिहार और बंगाल को अपने राज्य में मिलाया? अभी मैंने सारी स्टोरी बताई, किसकी स्टोरी बताई थी? बख्तियार खिलजी की। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न कौन सा है? अगला प्रश्न है, बारह सौ दो ईस्वी में नालंदा विश्वविद्यालय को किसने नष्ट किया? बख्तियार खिलजी। कहाँ पर है Bakhtiyar Khilji? Answer number B, answer number B, Bakhtiyar Khilji. अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न है और आज का अंतिम प्रश्न है, बोल रहा है निम्नलिखित नामों को कालानुक्रम में व्यवस्थित करें और नीचे दिए गए उत्तर का सही विकल्प बताएं। ठीक है, अब इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। चार ऑप्शन कौन कौन से हैं? चंगेज खां, महमूद गजनबी, मोहम्मद गोरी और तैमूर। देखो महमूद गजनबी के बारे में अभी मैंने क्या बताया था आज के वीडियो में, महमूद गजनबी ने भारत पर कब से कब तक आक्रमण किया? एक हज़ार ईस्वी से इसने आक्रमण स्टार्ट किया और एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी तक ये आक्रमण करता रहा।
इतनी बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद आए, उसने सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया। फिर उसके बाद कौन आए? उसके बाद आए मोहम्मद गोरी। और मोहम्मद गोरी ने अपना पहला आक्रमण कब किया? मोहम्मद गोरी ने अपना पहला आक्रमण किया 1175 में। कहाँ पर किया था? मुल्तान में किया था। उस समय, उस समय मुल्तान के जो राजा थे उनका नाम क्या था? उनका नाम था करमाथी जाति का मुसलमान जो था वो वहाँ का उस समय राजा था। फिर उसके बाद कौन आया? उसके बाद आए चंगेज खान। चंगेज़ खां इल्तुतमिश के शासनकाल में आए और इल्तुतमिश जो थे वो 1221 में ही आए थे। उस समय कब आए थे? 1221 में भारत के सीमांत जो क्षेत्र था सिंधु पर, सिंधु पर इसने आक्रमण किया था, लेकिन वो ज़्यादा दिन तक वहाँ पे नहीं रहा, फिर उसके बाद लौट गया। तो 1221 में यह हो जाएगा। फिर जो तैमूर जो थे, तैमूर का जो आक्रमण हुआ था वो तुगलक शासन काल में हुआ था। कब हुआ था? तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था। अब आप नोट डाउन कर सकते हैं पहले कौन आया। सबसे पहले आया महमूद गजनवी, नंबर दो। नंबर दो से एक ही ऑप्शन है भाई, ये वाला ऑप्शन है, आप देख सकते हैं। नंबर दो पे महमूद गजनवी हैं, मतलब पहले नंबर पे महमूद गजनवी हो जाएगा, फिर उसके बाद हो जाएगा 1175 तीसरा, फिर उसके बाद हो जाएगा चंगेज़ खां पहला, फिर उसके बाद हो जाएगा तैमूर चौथा। तो इसका ऑप्शन क्या, ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो आज के लिए इतना रहने देते हैं। तो जो ये सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब और लाइक करवाइए। धन्यवाद।